Hey guys welcome back to my new vlog. Suraj भी यहाँ पर आप देख सकते हो एक न्यू ब्रीड लाए हमारे छत्तीसगढ़ में बिलासपुर शहर में।
ये पहली बात तो ये इसकी जो ओरिजिन है ये हमारे नेपाल की ओरिजिन है और ये फरी डॉग होते हैं और काफ़ी समझदार डॉग होते हैं और ये ब्रीड जो है लुप्त हो रहा था तो मैं इसकी तादाद जो है बढ़ाना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसकी ब्रीडिंग अभी चालू किया हूँ। दो महीने का है ये पपी। किसी भी कैनल से अभी तक इसे किसी भी एक ब्रीड का इसे मान्यता नहीं मिला है। ये किसी भी डाइट पे रह लेते हैं और इनका साइज में जैसे बताया कि बड़े साइज के होते हैं बट इनका खान पान जो होता है कम होता है। वैसे तो उससे उम्र में ये थोड़ा बड़ा है क्योंकि दोनों अलग अलग पेरेंट्स के हैं। और इसको आप अगर बचपन से एज अ गार्डिंग पर्पस रखते हो, किसी फार्म पे रखते हो, तो ये जो गार्डिंग करेगा वैसा गार्डिंग आपका रॉटवीलर भी नहीं करेगा। रॉटवीलर तो अटैकिंग डॉग है। इसको मैंने भट भटिंडा से इंपोर्ट कराया है। ये रोजर नाम का एक मेल है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा मेल है। इतना सुंदर ब्रीड है ये, हमारे ही देश का है, तो हम इसको लुप्त होने नहीं देंगे, इसे हम घर घर पहुंचाएंगे।
Hey guys welcome back to my new vlog. तो दोस्तों आज मैं फिर से आ चुका था Tamrakar Pets Villa के कैनल में, भैया के कैनल में। सूरज भी यहाँ पर आप देख सकते हो एक न्यू ब्रीड लाए हमारे छत्तीसगढ़ में बिलासपुर शहर में। तो इस ब्रीड को बोलते हैं gaddi dog, bhotia dog और बहुत सारे नाम हैं इसके। बाकी चले इसके बारे में अच्छे से भैया से बात करते हैं और शायद ही कोई छत्तीसगढ़ में इस ब्रीड को लाया हुआ है। तो चलिए अच्छे से भैया से बात करते हैं किस पर्पज से उन, उन्होंने इस ब्रीड को यहाँ लाया है और क्या क्या खासियत है इसके बारे में।
ये पहली बात तो ये इसकी जो ओरिजिन है ये हमारे नेपाल की ओरिजिन है और ये पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, उत्तराखंड में, हिमा हिमाचल में, बर्फीले एरिया में पाया जाता है। और ज़्यादातर इसको लोग गार्डिंग पर्पस पे लोग रखते हैं और घर पर भी रखने से काफ़ी फैमिलियर होते हैं।
हाँ जी,
और ये जेंट ब्रीड है, बड़े साइज़ का डॉग होता है ये।
हैवी साइज का।
हाँ, लेकिन इसकी खासियत ये है इसकी साइज़ बड़े होते हैं बट इनका डाइट कम होता है।
अच्छा।
हाँ, और ये फरी डॉग होते हैं और काफ़ी समझदार डॉग होते हैं। और मैं इसकी ब्रीडिंग इसलिए कर रहा हूँ, पहली बात तो मैं खुद बहुत ही शौकीना आदमी हूँ, मेरे को नए नए चीज़ों में काम करने में बड़ा मज़ा आता है। और दूसरी बात ये है कि ये ब्रीड हमारे, वही समझ लो हमारे भारत का ही है और ये ब्रीड जो है लुप्त हो रहा था, तो मैं इसकी तादाद जो है बढ़ाना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसकी ब्रीडिंग अभी चालू किया हूँ। हाँ, और हमारे छत्तीसगढ़ में तो फ़िलहाल कोई भी काम नहीं करता इस ब्रीड में, तो इस ब्रीड में मैं काम करने को शुरू किया हूँ।
हम्म।
आगे इसके ब्रीड दिखाएंगे आपको। अभी ये फ़िलहाल देख लो, दो महीने का है ये पपी।
और काफ़ी हैवी वेट होता है जैसे कि आप बता रहे हो अडल्ट में।
हम्म हम्म
अभी फिलहाल कितने केजी का होगा भैया ये समथिंग?
होगा, बॉडी वेट तो है अच्छा खासा, आठ नौ किलो।
हाँ, बोन साइज भी आप देख सकते हो दोस्तों, इसका बोन साइज भी आप चेक कर सकते हो। और ये कौन कौन से कलर्स में आता है ये बता दीजिए भैया।
ये तो जो इसका कलर है देखो, ये ज़्यादातर इसी कलर में आप पाओगे, इसको ब्लैक एंड टैन कलर बोलते हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
और एक इसमें लाइट कलर भी आता है थोड़ा, और उसको ट्राई कलर बोलते हैं।
ठीक।
बट ये जो है इसका टाइटल कलर है, इस कलर में ज़्यादातर पाया जाता है। अभी तक तो लो, लोगों को पता ही नहीं है कि ऐसा कोई ब्रीड है भी, इसलिए तो अभी फ़िलहाल तो मैं लाया हूँ अपने कैनल पे और इसकी ब्रीडिंग अब शुरू किया जाएगा और हमारे छत्तीसगढ़ में इस ब्रीड को फैलाया जाएगा।
बाकी पहाड़ी इलाकों में इसके कई ब्रीड आपको वीडियोस में दिख जाएंगे, बाकी छत्तीसगढ़ में तो आपको नहीं मिलेंगे। तो भैया मैंने आपको दो चार नाम बताए इस डॉग के बारे में, तो इसका ऐसा दो चार नाम है भैया, इसका एक अच्छे से स्पेशल नाम नहीं है, इसका कारण क्या है भैया ये बताइए।
हम्म।
तो
कारण ये है कि इसे अलग-अलग एरिया पे, अलग-अलग जगह पे, अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। कहीं पे इसे भूटिया बोला जाता है, कहीं पे इसे गद्दी बोला जाता है, कहीं इसे himalayan sheep dog बोला जाता है, कहीं इसे बंगारा बोला जाता है। ऐसे ऐसे चार पांच और नाम है इसके जो ऐसा बुलाया जाता है। और इसका कारण ये है, बड़े दुख के साथ बोला जा रहा है, किसी भी कैनल से अभी तक इसे किसी भी एक ब्रीड का इसे मान्यता नहीं मिला है, जो सुन करके काफ़ी दुख हुआ। इतना अच्छा ब्रीड है हमारा, ये हमारे भारत का ही है एक हिसाब से। वैसे तो मेन ओरिजिन जो है नेपाल की है।
बताइए भैया क्या क्या खासियत है, जैसे बड़ा हो जाएगा तो अडल्ट वेट कितना होगा?
सबसे पहली बात तो ये इनमें मेंटेनेंस कम होता है, ये किसी भी डाइट पे रह लेते हैं और इनका साइज़ में जैसे बताया कि बड़े साइज़ के होते हैं, बट इनका खान पान जो होता है कम होता है,
अच्छा, हाँ जी, हाँ जी। मतलब बिग साइज के होने के बावजूद डाइट इनका कम लगता है बोल दीजिए।
कम रहता है, ये ज़्यादा खाते नहीं है और उन उतना खाना इनके लिए पर्याप्त होता है।
और ये फैमिली फ्रेंडली है कि कैसा, इसका बेसिक नेचर भी थोड़ा बताइए अच्छे से भैया।
हाँ, अगर आप इसे आप इसे घर पे रखोगे तो ये काफ़ी फैमिलियर रहते हैं लाइक लाब्राडोर्स।
हाँ जी,
और अगर आप इसे गार्डिंग पर्पस अगर एक फार्म पर रखते हो तो इसके जैसा गार्ड दूसरा डॉग गार्ड कर भी नहीं सकता है। ये बड़े-बड़े ऐसा है कि ये उत्तराखंड के एरिया में ये भेड़ियों से, भेड़िया जानते होंगे आप, जो जंगली भेड़िया होते हैं, ये उनसे अपने भेड़ को बचाते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
वहाँ के जो लोग भेड़ का बिजनेस करते हैं, जो काफ़ी तादाद पे भेड़ रखे रहते हैं, 2000 पीस, 5000 पीस, उसको ये अकेले पूरा पूरा गार्डिंग करता है।
हम्म,
बाहर जो भेड़िया आते हैं शिकार करने उन भेड़ों को, उनसे ये बचाता है। देखो ये जो है ये मेल है, वैसे तो उससे उम्र में ये थोड़ा बड़ा है क्योंकि दोनों अलग-अलग पेरेंट्स के हैं, सेम डीएनए के नहीं है।
अच्छा अच्छा,
और जब ये एडल्ट हो जाएगा तो इसका बॉडी वेट जो है लगभग लगभग आपका मान चलो 55 से 60 किलो रहेगा मेल का।
मेल का।
और फीमेल में आप जाते हो तो वो लगभग लगभग 40 से 45 किलो की रहेगी।
और जैसे भैया आप बता रहे थे कि ये पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, इट मीन्स ठंडे इलाकों में पाया जाता है, तो हमारे छत्तीसगढ़ के वेदर में ये ढल जाएंगे कि नहीं ढल जाएंगे, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि समर टाइम इनको प्रॉब्लम आएगा।
हम्म। हाँ। हम्म। कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, बिल्कुल बढ़िया से रहेंगे। देखिए क्या होता है, कोई भी ब्रीड है, आप, आप कहीं के भी गर्मी में आप बोलोगे कि मैं इसको रोड पे छोड़ देता हूँ तो फिर तो कोई भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। हमारे देसी डॉग भी सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, वो कहीं भी पानी में कहीं भी घुस करके रहते हैं। तो ये है कि जिस तरह से गर्मी में हम रहते हैं, हमको पंखे की ज़रूरत पड़ती है, हमको कूलर की ज़रूरत पड़ती है, तो एटलीस्ट उतना तो इनको भी लगेगा, सभी ब्रीड को लगेगा। आप लैब्राडोर भी लोगे तो उसको भी लगेगा। तो जो मेंटेनेंस आपके लैब्राडोर में वही मेंटेनेंस आपके इस ब्रीड में भी है। बाकी अगर कोई ये अफवाह फैला रहा है कि ठंड इलाके का डॉग है, यहाँ कैसे रहेगा ये वो, तो आप अगर लेकर के जाओगे तो आपको इसको जंगल में थोड़ी छोड़ना है, आपको अपने घर पे रखना है। और अगर आपका घर है तो आपके पास तो पंखे कूलर होंगे।
ये ज़्यादा एग्रेसिवनेस का ब्रीड है ऐसे भी सोच रहे थे कई लोग, तो उसको बारे में बताइए भी, मतलब कि ये तो
हाँ। नहीं नहीं, ये एग्रेसिव डॉग नहीं है, ये गार्डिंग पर्पस डॉग है।
अच्छा।
ये अपने ओनर के लिए बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं और काफ़ी समझदार होते हैं।
हाँ।
और घर पे ये अगर आप इसको रखते हो तो ये लगभग लगभग इसका जो बिहेवियर है लैब्राडोर से मिलता हुआ है।
अच्छा अच्छा।
और इसको आप अगर बचपन से एज अ गार्डिंग पर्पस रखते हो, किसी फार्म पे रखते हो, तो ये जो गार्डिंग करेगा वैसा गार्डिंग आपका रॉटवीलर भी नहीं करेगा। रॉटवीलर तो अटैकिंग डॉग है और ये गार्डिंग डॉग है।
अच्छा अच्छा।
तो जो रॉटवीलर और ये गद्दी हो गया, भूटिया हो गया, हिमालय himalayan sheep dog हो गया, इन में काफ़ी डिफरेंसेस होते हैं।
हाँ। तो दोस्तों ऐसा भी कोई क्वेश्चन करते हैं करने वाले फिलहाल तो अगर मैं आपको इसके पपीज़ के बारे में बताऊं तो भैया इसके पपीज़ अपन को कब तक मिल जाएंगे हमारे छत्तीसगढ़ में, ये बता दीजिए।
हम्म। देखिए ब्रीडिंग तो मैंने अभी तो शौकीन तौर पे मैं लाया हूँ। पहले तो मैं प्यार से इनको पालता हूँ, अभी मेरे को इनको अच्छा बनाना है, अभी ध्यान तो मेरा फ़िलहाल उस पर।
हाँ जी। अच्छा अच्छा।
बट जब ये एडल्ट होंगे तो बच्चे आपको खुद दिख जाएंगे। अभी ये दो महीने का है तो ये जो है एडल्ट हो जाएगा डेढ़ साल में।
अच्छा, और फीमेल?
ये फीमेल जो है इससे थोड़ी छोटी है, बट फिर भी सिमिलर ही मान लो। तो ये जो है इसका फर्स्ट हीट जो होता है वो टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में आ जाते हैं।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म, हाँ जी।
उसके बाद जो सेकंड हीट इसका आएगा वो साइकिल पीरियड रहता है इनका फोर टू सिक्स मंथ्स का। उसके बाद ये फिर आ जाएगी, मतलब कि आप ये मान लो कि अट्ठारह महीने या दो साल के उम्र के बीच में ये पपीज़ दे देगी।
मतलब कि अभी 2024 चल रहा है, 2025 में अपन को मिल जाएंगे बोल सकते हैं लास्ट।
जी जी, इनके पपीज़ मिल जाएंगे दोनों के।
हाँ जी, हाँ जी। तो भैया इस डॉग को आप कहाँ से इंपोर्ट कराए हो और इसके लाइन के बारे में थोड़ा सा मेरे को बताइए, और अलग-अलग पेरेंट्स के हैं जैसे कि आप बता रहे थे, तो थोड़ा सा अच्छे से बताइए कहाँ से इंपोर्ट कराया है मेल को फीमेल को।
इसको मैंने भट भटिंडा से इंपोर्ट कराया है। ये जो आप ये मेल पपी देख रहे हो, ये रोजर नाम का एक मेल है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा मेल है। वो अपने एरिया का एक हिसाब से समझ लो चैंपियन डॉग है और ये उसका पपी है। और ये जो ये फीमेल देख रहे हो, एक और मेल है, वो भी बहुत फेमस है, उसका नाम है जम्बो।
हम्म। अच्छा।
तो ये जम्बो की डॉटर है। दोनों अलग-अलग डीएनए के हैं, इस वजह से मैंने पेयर बना करके इसको इंपोर्ट कराया है। इन फ्यूचर दोनों की ब्रीडिंग करेंगे और जैसा आप देख रहे हो, उम्मीद है कि इनसे अच्छा हम प्रदर्शन देंगे।
वैसा। और जैसे कि भैया इसका प्राइसिंग कैसा रहेगा, समथिंग बता दीजिए।
देखिए मैंने तो अभी इंपोर्ट कराया है तो ये लगभग लगभग मान के चलो ठीक है, मेरी प्राइसिंग जो भी हो, बट इन फ्यूचर क्या रहेंगी प्राइसिंग अभी तो फ़िलहाल मैं नहीं बता सकता। बट फिर भी आप मान के चलो कि एक जो जेंट ब्रीड का जो प्राइस होता है, जैसे जो सैंड बर्नार्ड होते हैं, आप एक सैंड बर्नार्ड अच्छा खासा आप लेने जाओगे तो एटलीस्ट आपका बजट होना चाहिए पच्चीस से तीस हज़ार रुपये। तो जेंट ब्रीड में ये भी आते हैं तो उसमें भी आपका बजट वैसे ही जाएगा।
बाकी साइज में भी वैसे सेंट बर्नार्ड जैसे कि हैवी साइज में होगी, जैसे कि आप बता रहे हैं,
जो सैंड बर्नार्ड होते हैं वो और हैवी होते हैं इनसे, बट ये भी कम नहीं होते हैं।
मतलब कि सिमिलर ही बोल सकते हैं।
हाँ।
और जैसे कि कई लोग को मेल लेना रहता है तो मेल ले लोगे तो आपको तो मिल ही जाएगा, जैसा कि बता रहे हैं साठ के जी कम नहीं होता कोई सा भी डॉग के लिए बताऊं तो।
हम्म।
और बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भैया का नंबर दिया है, अच्छे से बात भी कर सकते हैं इन फ्यूचर, जैसा भी आपको लेना रहेगा। बाकी अभी आप देख सकते हो मेल फीमेल को, और काफ़ी अच्छा है गाइस, बोन साइज भी अच्छा है, फेस कट वगैरह भी आप देख सकते हो, और काफ़ी एक्टिव है। अभी बहुत समय से खेल रहे थे नीचे में, अभी मैं पकड़ा हूँ तो शांत हो गया, मतलब कि फ्रेंडली भी है, फैमिली फ्रेंडली और गार्डिंग पर्पस आप
सबसे पहली बात ये है कि ये बहुत ही रेयर ब्रीड है। जब क्या होता है कि हम रोड से गुजरते हैं तो हमारे बीच से अगर एक बी एम डब्ल्यू जाती ही है तो हम उसको थोड़े दूर तक देखते हैं कि देखो बी एम डब्ल्यू जा रहा है। ये भी उसी तरह का एक ब्रीड है, रेयर ब्रीड है। जब ये कहीं से गुजरेगा तो लोग इसे भी उसी तरह देखेंगे कि हाँ
मतलब कि यूनिक है, छत्तीसगढ़ क्या इंडिया में भी जल्दी से देखने को नहीं मिलेगा बोल सकते हैं।
नहीं मिलता है।
और इसको एक बार आप लेके जरूर जाइएगा गाइस इन फ्यूचर, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा रहता है, फैमिली फ्रेंडली के साथ अपने ओनर के लिए बहुत ही लॉयल रहता है।
फिलहाल तो देखिए छत्तीसगढ़ में जितने भी कैनल है अभी तक तो किसी ने इस ब्रीड में काम नहीं किया है। शौकीन तौर पे भी बहुत कम लोगों ने लाया था, जो अब दिखते नहीं है, लुप्त हो गए हैं। इतना सुंदर ब्रीड है ये, हमारे ही देश का है, तो हम इसको लुप्त होने नहीं देंगे, इसे हम घर घर पहुंचाएंगे।
तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो को एंड करता हूँ। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।